हरे कृष्णा। तो सभी का स्वागत है आज के सैटरडे लाइव सेशन में, जिसमें आज माधुरी कादम्बिनी से हम लोग भक्ति जीवन में अनर्थों की चर्चा करेंगे। भक्ति करने के दौरान कई अनर्थ होते हैं, उसकी चर्चा। एक ग्रंथ है श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर द्वारा रचित माधुरी कादम्बिनी। तो इस ग्रंथ में श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने श्रद्धा से लेके प्रेम तक हमारे भक्ति जीवन में, भक्ति मार्ग में ये नौ स्तर हैं या नौ सोपान हैं। शुरुआत होती है श्रद्धा से। भगवान की भक्ति में या भगवान के अस्तित्व में सबसे पहले श्रद्धा हो और उस श्रद्धा के आधार पर फिर साधुओं का संग करना, भगवान की वाणी, गीता, भागवत ग्रंथ वगैरह वो सब पढ़ना। उसके बाद भजन करना, भजन क्रिया। साधु जो हैं या गुरु हैं वो हमें किस प्रकार भजन करना है वे सिखाते हैं। और यदि हम ठीक से भजन करते हैं साधु के या गुरु के कहे अनुसार, तो हमारे जितने अनर्थ हैं उनसे हम मुक्त हो सकते हैं, जिसको बोलते हैं anartha nivritti, अनर्थों से मुक्त होना। उसके बाद जब हम अनर्थों से मुक्त हो जाते हैं तो भजन मार्ग में हम निष्ठा प्राप्त करते हैं। निष्ठा मतलब निरंतर, हर समय भगवान की भक्ति ठीक से ना, भगवान के प्रेम में आनंद प्राप्त करना, शरीर के कंपन होना, शरीर रोमांचित होना, भूख प्यास मिट जाना, इसको बोलते हैं भाव का स्तर। और उसके बाद फिर कृष्ण प्रेम, जो हमारा जीवन का लक्ष्य है, भगवत प्रेम, वो प्राप्त होता है। तो ये जो पांच, पहले के जो पांच सोपान हैं, पहले के जो पांच सीढ़ियां हैं, ये बहुत शुरुआत में कठिन होती हैं इनको पार करना। खासकर जो चौथा सीढ़ी है जिसको anartha nivritti कहते हैं। अनर्थों से मुक्त होना बहुत मुश्किल कार्य है। अनर्थ का अर्थ क्या है? अनर्थ का मतलब है जिनका कोई आवश्यकता नहीं है, जिनका कोई आवश्यकता नहीं है हमारे जीवन में। जैसे हमें, हमारा, हम आत्मा हैं, हमें भगवान से प्रेम करना है, लेकिन ये सारे जो बाधाएं आते हैं भगवान और हमारे बीच में, जो बाधाएं आते हैं, शारीरिक, मानसिक, अलग-अलग बाधाएं, तो इनको बोलते हैं अनर्थ। अब इनसे मुक्त होने के लिए हमें भजन करना पड़ता है।
भजन क्रिया। तो भजन क्रिया भी दो प्रकार के हैं। पहला है अनिष्ठिता, यानी निष्ठा से नहीं कर रहे हैं भजन। हम कर रहे हैं भजन लेकिन निष्ठा के साथ नहीं कर रहे हैं। कभी कभी बीच में छोड़ देते हैं, कभी कभी मन करता है, कभी नहीं करता है। तो इस सोपान में या इस स्तर पर श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर ने बताया है कि छह अलग अलग सिम्टम्स, छह अलग अलग लक्षण प्रकट होते हैं, जिससे हम समझ पाएंगे कि हम, अभी भी हमारा भजन ठीक से नहीं हो रहा, अभी और अच्छे से भजन करना कर, करना पड़ेगा हमको। तो एक एक करके चर्चा करेंगे। पहला बताया है उत्साहमयी। उत्साहमयी का अर्थ है कि भजन करने में बहुत उत्साह है, लेकिन वो यानी एक जैसे प्रारंभिक उत्साह होता है। कुछ भी कार्य शुरू करते हैं, जैसे पहली बार स्कूल जाते हैं तो बड़े खुशी से जाते हैं, नए दोस्त मिलेंगे, अभी हम पहली बार स्कूल जा रहे हैं, अच्छा लग रहा है, और हम क्लास में फ़र्स्ट आ गए हैं, किंडरगार्टन या फर्स्ट या सेकंड ग्रेड में हमारे अच्छे नंबर्स आ रहे हैं, तो बड़ी खुशी मिलती है, अच्छा लगता है। लेकिन वो उत्साह फिर धीरे धीरे कम होने लगता है। वो उत्साह जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, फिफ्थ, सेवेंथ, टेंथ, ट्वेल्थ, और कठिन होता जाता है, तो वो उत्साह उतना नहीं रहता। तो उसी तरीके से जब कोई भक्ति जीवन में प्रारंभ में जुड़ता है तो उसको लगता है बस अब भगवत धाम पहुंच गए, बस अब मैं शुद्ध भक्ति कर रहा हूँ, अब बस भगवान की कृपा होने ही वाली है, दर्शन मिलने ही वाले हैं बस, और बहुत उत्साह होती है। लेकिन इस उत्साह के कारण कई बार वह क्या करते हैं, दूसरों को नज़रअंदाज करते हैं, दूसरे भक्तों के प्रति जाने अनजाने में मानसिक अपराध या कुछ वचन के माध्यम से कुछ निंदा करना किसी भक्त का, अरे देखो वो तो कुछ कर ही नहीं रहा भक्ति, भक्ति मैं कर रहा हूँ, इतने अच्छे से कर रहा हूँ, वो क्या कर रहा है, वो तो कुछ नहीं कर रहा है। तो इस प्रकार से शुरू शुरू में अति उत्साह के कारण दूसरे भक्तों में गलती खोजना या उनकी निंदा करना, ये एक अनर्थ है जो हमारे भजन मार्ग, भजन में बाधक है। इसको बोलते हैं उत्साहमयी, यानी एक प्रकार का अहंकार कि मैं कितना अच्छा भक्ति करता हूँ, मैं कितना अच्छा भजन कर रहा हूँ। तो वास्तव में भक्ति का अर्थ है विनम्रता, और भगवान को अहंकार सहन नहीं होता, तो ये एक अनर्थ है। फिर अगला है घन तरल। बहुत भक्तों ने या बहुत साधकों ने इसको हमेशा अनुभव किया ही है। घन का मतलब अच्छे से भक्ति कर पा रहे हैं, बहुत उत्साह के साथ भक्ति कर पा रहे हैं, और तरल का मतलब है अभी एकदम ढीले पड़ गए हैं। दो, दो हफ्ते पहले तो हम पता नहीं कितने कितने पच्चीस माला पैंतीस माला करते थे रोज़, सुबह जल्दी उठते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन अभी, अभी हमारा उत्साह ख़त्म हो गया, हमारा कुछ भी एक भी माला करने का मन नहीं कर रहा, और ऐसे मान लो छः महीना या एक साल ऐसे ही निकाल दिया हमने, केवल भौतिक कार्यों में लगे हुए हैं। फिर दोबारा हमारा बहुत उत्साह हुआ, हम फिर से पच्चीस माला, पैंतीस माला करने लग गए, निर्जल व्रत रखने लग गए और चौंसठ माला भी कर लिया। फिर कुछ टाइम बाद फिर से हम टीवी, सोशल मीडिया और यही सब चीज़ों में फंस जाते हैं <clears throat> और माला निश्चित रूप से नहीं कर पाते हैं या भजन मार्ग को ठीक से पालन नहीं कर पाते हैं। तो इसको बोलते हैं घन तरल। ये भी एक अनर्थ है, यानी हम भजन कर रहे हैं लेकिन निष्ठा के साथ नहीं कर रहे हैं, हम बीच बीच में डामाडोल हो रहे हैं। <clears throat> तीसरा है व्यूढ़ विकल्प। व्यूढ़ विकल्प का अर्थ है कि हमारे मन में हम निर्धारित नहीं कर पा रहे हैं कि क्या मुझे आराम आराम से भक्ति करते हुए, जैसे गृहस्थ आश्रम में जाते हुए फिर वानप्रस्थ लेंगे, फिर संन्यास लेंगे, लेकिन इस तरीके से बहुत समय लगेगा और क्या पता मैं जीवित रह पाऊँगा कि नहीं। अगर उस बीच में मैं, उस दौरान में शरीर छोड़ दिया तो मेरा भजन तो पूरा हुआ नहीं, तो इसलिए मुझे अभी से ही सब कुछ त्याग देना चाहिए और भगवान की पूरी शरण स्वीकार कर लेनी चाहिए और अच्छे से भक्ति करना चाहिए। और जब हम इस प्रकार विचार करते हैं तो अरे ये तो बड़ा मुश्किल है, तो बड़े बड़े महान भक्त भी हुए हैं, वो गृहस्थ आश्रम में भी थे, वे भी भजन करते थे, तो क्या ज़रूरत है संसार को त्याग करने का। शास्त्र में तो बोला है कि आप गृहस्थ आश्रम से भी जा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि सब कुछ एक साथ त्याग दें। तो मैं गृहस्थ आश्रम से होते हुए जाऊंगा। तो इस प्रकार से जब वो गृहस्थ आश्रम में जाने का सोचता है तो फिर त्याग का सोचता है कि नहीं नहीं ये तो बहुत मुश्किल है और अगर मैं फंस गया तो फिर हो सकता है कि मैं सब कुछ त्याग दूंगा और मैं साधु जीवन जीऊँगा, विरक्त जीवन। फिर वो उतना हिम्मत भी नहीं होता कि अरे घर से दूर कौन संभालेगा, खाने को मिलेगा, और आश्रम में यदि कुछ परेशानी हो तो कैसे करेंगे, अगर मुझे कुछ ज़रूरत पड़ जाए, अगर मेरा मन बदल जाए तो क्या करूँगा। तो इस प्रकार से फिर दोबारा उसका मन चंचल हो जाता है, यानी एक मार्ग, एक पथ को चुन नहीं पाता। इसको बोलते हैं व्यूढ़ विकल्प। तो दिक्कत ये है कि निकला था भजन करने, लेकिन अभी इसमें फंस गया कि मैं किस प्रकार भजन करूं। भगवान का विचार ना कर पाए और केवल यही विचार करता रहे कि क्या मैं त्याग करूं, क्या मैं संसार में रहते हुए भक्ति करूं। तो भगवान का विचार तो आ ही नहीं रहा, वो केवल अपना मार्ग चुनने में ही व्यस्त है। तो ये भी बाधक है, यानी इस प्रकार हम भगवान का विचार ना करके केवल फ्यूचर प्लानिंग फ्यूचर प्लानिंग में ही फंसे रह गए। तो ये भी एक अनर्थ है <clears throat> जिस कारण से निष्ठा के साथ भगवान की भक्ति नहीं कर पाते हम।
फिर चौथा है विषय संगरा। विषय संगरा का अर्थ है कि हमने ठान लिया कि अब से मैं तपस्या करूंगा, अपने इंद्रियों को दमन करूंगा। जैसे हमारा जीभ है, हमारा उदर, उपस्थ, जनेन्द्रियां हैं जो काम इच्छा पूर्ण करने के लिए, तो हम बोलते हैं कि नहीं, अब भगवान के भक्ति में हम इंद्रिय तृप्ति नहीं करेंगे, और इस प्रकार हम प्रयास करते हैं। लेकिन कई बार फिर इंद्रिय तृप्ति के शिकार हो जाते हैं, कई बार हम उस नियम को पूरा पूरा पालन नहीं कर पाते हैं। तो इसको बोलते हैं विषय संगरा। विषयों के साथ हमारा बार बार संघर्ष चल रहा है। कभी कभी हम कर पाते हैं, इंद्रियों को संयमित कर पाते हैं, और कभी कभी हम इसके शिकार भी हो जाते हैं, संयमित नहीं कर पाते हैं। तो ये भजन क्रिया है, लेकिन अभी निष्ठा प्राप्त नहीं करें किया हमने, अभी भी अनर्थों में फंसे हैं। पांचवा है नियम अक्षम। नियमाक्षम, इसका मतलब है कि जैसे हमारे जीवन में भी हुआ होगा कभी कभी, सभी ने अनुभव किया कि मैं अब सोलह माला जप करूंगा, आज से मैं सोलह माला जप करूंगा, और एक दो चार पाँच दिन हम सोलह माला जप करते हैं, फिर उसके बाद अरे कल करूंगा, और फिर धीरे धीरे वो छूट जाती है, वो आदत जो है वो छूट जाती है। या मैं रोज़ किताब पढ़ूंगा, ग्रंथों का अध्ययन करूंगा, कुछ दिनों तक करते हैं फिर छूट जाती है। और जो सोलह माला जप कर रहे हैं वो ये सोच सकते हैं कि अभी मैं पच्चीस माला करूंगा, अभी मैं बत्तीस माला करूंगा, मैं अड़सठ माला करूंगा, मैं चौंसठ माला करूंगा। अलग अलग संख्या निर्धारित कर सकते हैं कि मुझे अपना भजन <clears throat> बढ़ाना चाहिए, भगवत प्राप्ति करनी है। <clears throat> तो ये अच्छा इच्छा है, सही इच्छा है, लेकिन अभी हृदय दुर्बल है और उतना निष्ठा से नहीं कर पा रहा है, इसलिए वो छूट जाता है, अक्षम है, उस नियम को पालन करने में अक्षम रह जाता है। तो ये भी अनिष्ठिता है, यानी <clears throat> भजन तो कर रहे हैं लेकिन उसको बढ़ा नहीं पा रहे हैं, यानी तो ये भी एक अनर्थ है, भजन को बढ़ाना चाहिए। और आखिरी है तरंग रंगिनी। तरंग रंगिनी का अर्थ है जब हम भगवान की भक्ति करते हैं तो हमारे अंदर सारे सद्गुण उजागर हो जाते हैं, सारे सद्गुण भगवान के गुण आ जाते हैं, देवताओं के गुण हमारे चरित्र में आ जाते हैं। इस कारण से बहुत ही आ, सभी के सभी के लिए बहुत आकर्ष आकर्षक बन जाते हैं ऐसे भक्त लोग। उनकी वाणी, उनका जो आ, खुश चेहरा और उनका टेंशन फ्री जीवन है, सभी लोग आकर्षित हो जाते हैं। और उन उनके अंदर बहुत ही अच्छे गुण आते हैं, सौम्य भाव, <clears throat> सभी से मधुर बात करना, कभी भी krodh ना करना, सभी से प्रेम प्रेम से बात करना, प्रेम बांटना, सबको सबको खुश करना, इस प्रकार के सारे गुण आ जाते हैं। और इस कारण से सभी लोग आकर्षित होके ऐसे भक्तों की सेवा करते हैं, गुणगान करते हैं, उनको ऐसे भक्तों को आदर सम्मान प्रदान करते हैं, उनकी सेवा करते हैं।
और <clears throat> कई बार भक्त इन्हीं चीज़ों में रम जाता है, इन्हीं चीज़ों में भूल जाता है कि मुझे भगवान की भक्ति या भगवान की भक्ति का अर्थ है अमानी न मान देना। ये मान सम्मान की इच्छा से ऊपर उठ के भगवान को कैसे प्रसन्न किया जाए। और कई बार वो इस विचार में फंस जाता है कि अरे देखो ये शुद्ध भक्ति है, मेरे भक्ति के प्रभाव से <clears throat> इतना मुझे यश मिल रहा है, इतना मुझे सम्मान मिल रहा है, मुझे ये सारी सुविधाएं मिल रही हैं, तो ये यही तो भक्ति का फल है। भक्ति करने से आनंद मिलता है ना, तो मिल मेरे को मिल रहा है आनंद, आनंद आ रहा है मेरे को, सभी लोग मेरे को प्रणाम कर रहे हैं, सभी लोग मेरा गुणगान कर रहे हैं, और मैं जिधर भी जाता हूँ सभी मेरा सम्मान करते हैं, तो बड़ा आनंददायक है भक्ति। देखो कितना अच्छा है ये तो, ये तो शुद्ध भक्ति हो रही है और इसका फल मिल रहा है मेरे को। लेकिन वास्तव में ये शुद्ध भक्ति का फल नहीं है, ये शुद्ध भक्ति के साथ उगने वाले अनर्थ हैं ये, या फिर ये शुद्ध भक्ति के पीछे पीछे अपने आप आती हैं। मान सम्मान, क्योंकि हम भगवान की भक्ति कर रहे हैं तो लोग मान सम्मान करेंगे, लेकिन यदि हम उसमें आनंद लेने लग जाएं, उस मान सम्मान में, उस प्रतिष्ठा में हम आनंद ले, लेने लग जाएं, तो वो बाधक है। फिर भगवान का स्मरण कम होने लगता है और अपना जो महानता है वो ज़्यादा होने लगती है। हम सेल्फ कॉन्शियस ज़्यादा हो जाते हैं और किसी ने ज़रा सा भी हमारा कुछ दोष दृष्टि कर दिया या ज़रा से भी हमारी आ, कुछ आलोचना कर दी तो हमें सहन नहीं होता, क्रोध आ जाता है। क्रोध और मोह, अहंकार, ये सब तो अनर्थ थे, तो भक्ति में इनका कोई स्थान नहीं है। तो ये सब पनपने लग गए क्योंकि हम भौतिक सुखों को ही भक्ति का रिजल्ट्स मानने लग गए और उसी में आनंद लेने लग गए। तो जो उच्च रस है उसको प्राप्त नहीं कर पाएंगे हम, हम इसी निचले रस में फंसे रह जाते हैं। तो ये छह छह जो <clears throat> लक्षण है या छह जो अनर्थ हैं जो अनिष्ठिता भजन क्रिया के दौरान हमारे को अनुभव होते हैं। तो निश्चित सभी ने अनुभव किए होंगे कहीं ना कहीं इन छहों को अपने भजन के दौरान। और फिर विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर समझाते हैं कि यदि हम <clears throat> और निष्ठा के साथ और अच्छे से भजन करें तो फिर निष्ठित भजन क्रिया के स्तर पर आ सकते हैं। तो निष्ठित भजन क्रिया के स्तर पर आने से हमारे अनर्थ सारे दूर हो जाएंगे और हम निष्ठा निष्ठा के स्तर पर पहुंच सकते हैं। तो आज हम केवल anartha nivritti का चर्चा कर रहे हैं। ऐसे तो भक्ति के बारे में बहुत कुछ चर्चा कर सकते हैं, लेकिन आज हम अनर्थों का चर्चा कर रहे हैं जो जप करने के समय या फिर भक्ति करने के समय अनुभव करते हैं। तो आगे कुछ और अनर्थों का चर्चा कर रहे हैं और यहाँ पर श्रील विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर बोल रहे हैं कि ऐसे पांच और लक्षण हैं। यदि हम भजन के दौरान इन पांच लक्षणों से प्रभावित ना हो, यदि हम इन अगले पांच लक्षणों से मुक्त हैं, तब हमारी जो भजन क्रिया है वो ठीक से हो रही है। और यदि हमारे भजन क्रिया में जो आने वाले पांच लक्षण हम चर्चा करेंगे, यदि वो लक्षण हमारे भजन क्रिया में दिख रही हैं, इसका मतलब अभी भी हम निष्ठा के स्तर तक नहीं पहुंचे हैं, अभी भी अनर्थों से ऊपर उठने का प्रयास करना है हमको। तो चलिए चर्चा करते हैं। उनमें से पहला है लय, जो हमने पिछले हफ्ते पूरा सेशन इस पर डेडिकेट किया था कि जप में नींद क्यों आती है। तो लय का मतलब है नींद आना, खासकर जब भगवान की कथाएं सुनने की बात आती है, या भगवान के नाम जप करने की बात आती है, या भगवान की लीला स्मरण की बात आती है, तो उस समय कई सारे साधकों को नींद आ जाती है, उनका मन सुप्त हो जाता है, वो नींद आती है, ध्यान भटक जाता है और सो जाते हैं। तो जो इस इस बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं तो पिछले हफ्ते हमने एक लाइव सेशन किया था कि जप में नींद क्यों आती है। उसमें हमने कई कारण बताए थे, जिसका एक मुख्य कारण था हमारा जो स्वास्थ्य। ये लय जो है ये तमोगुण द्वारा उत्पन्न अनर्थ है। हमारे शरीर पर तमोगुण के प्रभाव के कारण हम भजन में ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाते हैं, क्योंकि शरीर का ध्यान नहीं रखा हमने, और या तो कम खाया या तो बहुत ज़्यादा खाया, या तो कम सोए या तो ज़्यादा सोए, और इस प्रकार से फिर हमें नींद आती है, हमारा मन भटक जाता है, ध्यान लगता नहीं है जप में। तो जो इस सेशन, जो इस बारे में अधिक जानना चाहते हैं, पिछले सेशन में मैंने बहुत विस्तार से इसके वर्णन किया है। तो ये तमोगुण के द्वारा उत्पन्न एक अनर्थ है लय, जिस, जिसका अर्थ है नींद आना। अगला है विक्षेप। विक्षेप जो है ये रजोगुण द्वारा उत्पन्न एक अनर्थ है। यानी हम भजन क्रिया में लगे हैं, हमें नींद भी नहीं आ रही, हम बैठ के जप कर रहे हैं, हमें नींद भी नहीं आ रही, लेकिन हमारा मन पूरा संसार का भ्रमण कर रहा है। आज मुझे ये ये काम करने हैं, ऑफिस में ये काम करना है, फिर बिजनेस ऐसे इस तरीके से ये डील करना है, और अभी मोटर चालू करना है, अभी वो खाना बनाना है, लेट हो रहा है, बच्चे स्कूल जा रहे हैं, और कल उसने ऐसे बर्ताव किया मेरे साथ, क्यों उसने ऐसे किया, मैं उसका बदला लूँगा और इसको नहीं छोड़ूंगा, और ये है वो है। यानी हम बैठ के जप कर रहे हैं भगवान के नाम, या बैठ के हम भगवान की कथा सुन रहे हैं, लेकिन हमारा मन विचलित है, वो ध्यान एकाग्र ध्यान नहीं है उसका, वो पूरा भौतिक विषयों का चिंतन कर रहा है या उस बारे में सोच रहे हैं। तो ये भी भजन मार्ग में बाधा है, एक अनर्थ है जो रजोगुण द्वारा उत्पन्न किया गया है। हमने रजोगुण का संग किया है, रजोगुणी आहार या रजोगुणी लोगों का संग या रजोगुणी कार्य कर रहे हैं हम, हमारा कर्म रजोगुणी है, जिस कारण से भजन में मन नहीं लग रहा, हमारा मन इन सभी चीज़ों से विचलित हो रहा है। तो इसको बोलते हैं विक्षेप।
निष्ठा तब आती है जब हमारे भजन में विक्षेप ना आए, हमारे भजन में लय ना आए, है ना? ये इस प्रकार समझा रहे हैं। तीसरा पॉइंट है अप्रतिपत्ति। अप्रतिपत्ति का अर्थ है कि हमको नींद भी नहीं आ रही, हम बैठ के जप कर रहे हैं, लेकिन हमारा मन भी नहीं भटक रहा, हमारा मन भी एकाग्र है। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे हरे, हम ध्यान से सुन रहे हैं, भगवान का नाम उच्चारण कर रहे हैं, आंखें खुले हैं, नींद भी नहीं आ रही हमारी और मन भी नहीं भटक रहा, लेकिन हमारे मन में कुछ आनंद भी नहीं आ रहा, भजन के प्रति कुछ रुचि भी उत्पन्न नहीं हो रही, बस ऐसे ही ठीक है करना है तो कर रहे हैं, दो घंटे दो घंटे करने हैं, चलो बैठ के करते हैं और बस कर रहे हैं कर रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो इसको बोलते हैं अप्रतिपत्ति। अप्रतिपत्ति मतलब कुछ खास महसूस नहीं कर रहे हैं, केवल बस जप कर रहे हैं, उसमें कोई भाव नहीं है। तो इसको बोलते हैं कृत्रिम जप या यांत्रिक जप, अंग्रेजी में बोलते हैं मैकेनिकल चैंटिंग। चैंटिंग हम जप तो कर रहे हैं लेकिन उसमें कुछ अनुभव या भाव, कुछ आनंद या कुछ प्रेम, भगवान के प्रति प्रेम जागृत नहीं हो रहा। तो इसके कारण ये बताया गया सत्वगुण के कारण। सत्वगुण भी शुद्ध नहीं है, इस भौतिक जगत में जो सत्वगुण भी है वे भी रजो और तमोगुण से मिश्रित है। तो इस कारण से हमारी जो वास्तविक प्रेम है वो अभी भी सुप्त अवस्था में है। तो हमारे आचार्य बताते हैं कि बड़े भाव से जप करना चाहिए हमको। हे कृष्ण, हे राधा रानी, मैं आपका नित्य दास हूँ, लेकिन जन्म जन्मांतर से मैं इस भौतिक जगत में फंसा हुआ हूँ और बार बार मैं अपने इंद्रिय तृप्ति का प्रयास कर रहा हूँ, लेकिन किसी प्रकार का कोई सुख नहीं मिल रहा, बार बार मुझे केवल कष्ट मिल रहा है। तो अब मैं समझ गया हूँ, जैसे चैतन्य महाप्रभु समझाते हैं, आई नंद तनुज किंकरम पतितम माम विषय में भवाम बुधौ। हे नंद महाराज, आई नंद तनुज, हे नंद महाराज के पुत्र, मैं आपका दास हूँ, मैं आपका नित्य दास हूँ, लेकिन किसी ना किसी कारण से मैं इस भौतिक जगत में पतित हो गया हूँ, गिर चुका हूँ और बड़े भयानक समझ इस भयानक भौतिक सागर में पड़ चुका हूँ। कृपया करके, कृपया तव पाद पंकज, कृपया करके अपने चरण कमलों में मुझे एक धूली बना दीजिए, एक स्थान दीजिए, ताकि मैं आपकी सेवा कर सकूं। तो बड़े भाव से, बड़े <clears throat> आतुरता से, बच्चा जैसे रोता है अपने माँ या पिता के लिए, तो हम बिछड़ चुके हैं भगवान से। इस क्रंदन के भाव से भगवान से हार्दिक प्रार्थना करनी चाहिए, अपने <clears throat> आध्यात्मिक गुरु के प्रति प्रार्थना करनी चाहिए, कृपया मुझे माया से रक्षा करें, मुझे भगवान की सेवा में व्यस्त रखें। और इस प्रकार से ये सही तरीका है जप करने का। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर ऐसे भी बोलते हैं कि जप करते दौरान आपको सॉरी मैं शायद गलत कोट कर रहा हूँ, कौन से आचार्य बोलते हैं मुझे पता याद नहीं है, लेकिन हमारे आचार्य, कोई एक आचार्य बोलते हैं कि जप करने के दौरान इस प्रकार हमें विचार करना चाहिए कि भगवान हमारे सामने समक्ष खड़े हैं। भगवान में भगवान के नाम में कोई अंतर नहीं है, है ना। भगवान आध्यात्मिक हैं, भगवान का नाम भी आध्यात्मिक है, भगवान के नाम में भगवान की सारी शक्तियां हैं। तो हम जब जप करते हैं तो हमें ये बात मालूम होनी चाहिए कि भगवान हमारे समक्ष खड़े हैं, साक्षात खड़े हैं, लेकिन हमारी आंखें नहीं हैं, हम देख नहीं पा रहे भगवान को। तो सोचिए यदि भगवान आपके सामने आ जाएं तुरंत अभी, आप क्या करेंगे? कोई दंडवत करेंगे, कोई भगवान को आलिंगन करेंगे, कोई भगवान के चरणों को पकड़ लेंगे और रोएंगे, या कोई भगवान को माला पहनाएगा, कोई भगवान को अलग अलग सेवाएं करने का प्रयास करेंगे। तो हरिनाम जप के दौरान इस प्रकार का भाव, इस प्रकार की आतुरता, इस प्रकार का सावधानी से, ध्यान से जप करना चाहिए हमको। <clears throat> तब हम इस अनर्थ से, अप्रतिपत्ति से भी छूट सकते हैं। अगला है कषाय। कषाय का मतलब हमारे जो पुरानी आदतें हैं, पुराने पाप हैं हमारे, वो हमारा पीछा नहीं छोड़ते हैं। यानी पुराने पाप की प्रवृत्तियां हमने लाखों करोड़ों जन्मों से, जन्म जन्मांतरों से अनेक प्रकार के पापों में लिप्त हुए हैं, और वो आदत, वे जो छाप हैं, वे जो प्रवृत्तियां हैं, वो हमारे चित्त में गड़ी हुई हैं। तो हम भजन करने आते हैं, भजन करते हैं, लेकिन बीच बीच में काम, krodh, lobh, ये सब अनर्थ जाग जाते हैं। या ईर्ष्या, दूसरे भक्तों के प्रति ईर्ष्या, या भगवान के प्रति नाराजगी या रोष या lobh, मुझे और चाहिए, मुझे और चाहिए, भौतिक और भौतिक वस्तु चाहिए मुझे। तो ये सब जो है भजन हम कर रहे हैं, लेकिन साथ साथ में ये चीज़ें भी आ जाती हैं, हमारी जो पुरानी आदतें हैं, हर एक के कुछ ना कुछ पुराने आदत होते हैं, तो उनको छोड़ना बड़ा मुश्किल है। एक इंग्लिश में कहावत है, ओल्ड हैबिट डाइज हार्ड, पुराने आदतों को छोड़ना असंभव है, प्राय असंभव। तो ये हमारे भजन में बार बार बाधक हो जाती हैं, और इस प्रकार से कई बार वैष्णव अपराध कर बैठते हैं, कई बार गुरु की अवज्ञा कर बैठते हैं, कई बार नाम के बल पर पाप कर बैठते हैं, अलग अलग स्थितियों में फंस पाते हैं, फंस जाते हैं। तो ये भी हमारे भजन में रुकावट है, निष्ठा से हमें रोक देती है, निष्ठा के स्तर तक नहीं पहुंच पाते इन कारणों से। और आखिरी है रसास्वाद। रसास्वाद का अर्थ है कि जब हम भजन कर रहे हैं तब तो हमारा मन लग रहा है, हमारे यानी नींद भी नहीं आ रही हमको, मन भटक भी नहीं रहा, और हम उस उस भजन को आस्वादन भी कर रहे हैं, हमें अच्छा भी लग रहा है भगवान का नाम, भगवान की कथाएं सुनना। लेकिन जब भजन रोक देते हैं, मान लो आ, कुछ और कार्य करने लग जाते हैं, जप करना रोक देते हैं या हरि कथा सुनना रोक देते हैं और कुछ और कुछ कार्य करते हैं, उस समय हम भगवान को भूल जाते हैं। उस उस कुछ समय के लिए हम भगवान को भूल के इस दोबारा इस संसार में रमने लग जाते हैं, इस संसार में खुशियाँ ढूंढते हैं दोबारा। जबकि भजन में भी खुशी मिल रही है हमको, लेकिन फिर भी कभी कभी इस संसार में हम सुख ढूंढते हैं, तो उसको बोला जाता है रसास्वाद। इस भौतिक जगत का रस को आस्वादन कर रहे हैं और इस कारण से भी हमारी जो निष्ठा है वो कट जाती है, वो रुक जाती है। तो निष्ठा का अर्थ क्या है? निरंतर। निरंतर का अर्थ है 24 घंटा भगवान के सेवा में व्यस्त रहना। चैतन्य महाप्रभु हमें बताए हैं कीर्तन या सदा हरि, सदा, और भगवान कृष्ण भी बोलते हैं सततम कीर्तयन्तो माम यतन्तस्य दृढ़व्रता। और गीता के दसवें अध्याय में भी बोल रहे हैं तेषाम सतत युक्तानाम, सतत, ये जो शब्द है सतत मतलब हर समय, हर हर समय व्यस्त रहना भगवान की सेवा में, बिना किसी रुकावट के, बिना किसी इंटरवल, बिना किसी पॉज के, बिना किसी मिश्रण के, वो शुद्ध भक्ति है। और उस स्तर तक पहुंचने के लिए हमें 24 घंटे में से 24 घंटे पूरा भगवान की सेवा में व्यस्त रहना चाहिए। वो प्रयास करते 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 एक दिन उस स्तर तक पहुंच पाएंगे। लेकिन जब जब हम उसमें रुकावट डाल देते हैं, जब जब हम उसमें चलो अब थोड़ा आराम करते हैं, चलो अब थोड़ा सा सोशल मीडिया देखते हैं, चलो थोड़ा सा टाइम वेस्ट करते हैं, थोड़ा गपियाते हैं, थोड़ा निंदा करते हैं एक दूसरे का, थोड़ा घूम के आते हैं ना, थोड़ा मज़े भी करने चाहिए। तो इस तरीके से जब जब गैप डाल देते हैं भगवान की भक्ति में, भगवान की सेवा में, तो हमारी जो एक रफ्तार पकड़ लिया था या एक शुद्धता के स्तर तक पहुंच गए थे, वो फिर से दूषित हो जाता है, फिर से माया का दूषण उसमें आ जाता है। और फिर हम हमारी जो भजन क्रिया है उसमें रुकावट आ जाती है। प्रभुपाद जी एक उदाहरण देके समझाए इस बात को। जैसे अगर आपके पास एक सूखी लकड़ी है, एक तरफ से आप उसमें आग लगाना चाह रहे हैं, लेकिन यदि दूसरे तरफ से आप पानी भी डाल रहे हैं उस पर, यानी यहाँ से आग लगा रहे हैं और यहाँ से पानी भी डाल रहे हैं उस पर, तो वो सूखी लकड़ी कब आग पकड़ेगी? वो आग नहीं पकड़ सकती है। हालांकि सूखी है, यानी इतना भजन करके हमने अपने भौतिक इच्छाओं को सुखा दिया, लेकिन दूसरी ओर से थोड़ा सा कभी कभी इंद्र तृप्ति जब हम कर लेते हैं तो उससे क्या है, कृष्ण भक्ति में रुकावट आ जाती है, निष्ठा और भाव के स्तर तक नहीं पहुंच पाते हैं, फिर कहीं ना कहीं वो दूषण आ जाता है। तो जब ये पांच, ये था लय, विक्षेप, अप्रतिपत्ति, रस, कषाय और रसास्वाद, जब ये पांच लक्षण हमारे भजन से गायब हो जाएं जब ये ना रहें और केवल भगवान के नाम, भगवान की कथाएं, भगवान की सेवा करने में हमें आनंद आ रहा है और ये रुकावटें नहीं आ रही, ये अनर्थ नहीं आ रहे हमारे भजन में, तब हम समझ सकते हैं कि अब मैं निष्ठा के स्तर तक पहुंच गया हूँ, अब मेरी anartha nivritti पूर्ण हो चुकी है, अनर्थों से मुक्त हो चुका हूँ। तो ये बहुत ही बहुत बहुत बड़ा कार्य है ये, अनर्थों से मुक्त होना और निष्ठा के स्तर पे आना। अनर्थों से मुक्त होना एक पहाड़ चढ़ने के समान है। निष्ठा के स्तर पे पहुंचना मतलब अब आप पहाड़ के चोटी तक पहुंच चुके हैं और उसके बाद जो रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम है वो सब पहाड़ से नीचे उतरने के समान बताया गया। यानी पहाड़ से नीचे उतरने के लिए मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, आप जस्ट फिसलते जाओगे, आप गिरते जाओगे, आपको मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन पहाड़ चढ़ने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो निष्ठा के स्तर तक पहुंचने के लिए मेहनत ही मेहनत है लगातार। लेकिन जो व्यक्ति निष्ठा तक पहुंचे फिर रुचि, आसक्ति, भाव, प्रेम को रोक नहीं पाएगा, अपने आप वो आगे बढ़ेगा उस मार्ग पर, भक्ति भक्ति उसकी अपने आप बढ़ती रहेगी। तो ये तो थे बहुत सारे अनर्थ जो हमने चर्चा की है। आज मैंने बहुत जल्दी जल्दी चर्चा किया। आप चाहें तो वीडियो को बार बार देख के पॉज करके इसको नोट्स बना सकते हैं, समझ सकते हैं और अपने जीवन में इसको जांच सकते हैं। लेकिन मेरा हमेशा फोकस रहता है सॉल्यूशंस के ऊपर। प्रॉब्लम से ज़्यादा ज़रूरी है उसका सॉल्यूशन। तो क्या उपाय है इन अनर्थों से मुक्त होने के लिए, इस पे भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले तो हमको धैर्य रखना चाहिए, हमको ये बात समझनी चाहिए कि अनर्थों से मुक्त होने के लिए कई बार कई जन्म लग सकते हैं। भगवत गीता में भी अर्जुन ने ये प्रश्न पूछा है छठे अध्याय में कि हे, ये शायद thirty seven, thirty eight, thirty nine इन श्लोकों में ये प्रश्न पूछे हैं कि यदि हे हे कृष्ण आप तो बोलें कि मैं अष्टांग योग को अपना लूँ और चलो मैं अपना भी लूँ, लेकिन यदि बीच रास्ते में मेरा मन बदल जाए, अगर मैं भटक जाऊं और फिर दोबारा इस संसार को भोग करने का इच्छा कर लूं, तो ना तो मैं परलोक को प्राप्त कर पाया क्योंकि मैंने भजन मार्ग छोड़ दिया, ना तो मुझे परम सिद्धि प्राप्त होगी जिसका प्रयास कर रहा था, और ना मुझे इस संसार का सुख मिलेगा क्योंकि इस योग का अभ्यास करने के लिए मैं संसार को त्याग के चला गया। कई सालों के लिए मैं संसार के प्रति विरक्त रहा और अब तो मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, लेकिन मेरे अभी भी इच्छाएं हैं, तो इस संसार को तो भोग कर नहीं पाऊँगा और मेरा अगला गंतव्य भी पूरा हो नहीं पाया, तो क्या होगा ऐसे व्यक्ति का? तो भगवान कृष्ण बोलते हैं, हे अर्जुन, जो अच्छा करता है उसके साथ कभी बुरा हो नहीं सकता। ऐसा साधक जो दुर्बल हृदय के कारण फिर से आकर्षित हो जाता है भोगों के प्रति, वो उच्च लोकों को जाएगा, उच्च लोकों को प्राप्त होगा और वहाँ पर विशाल भोग कर पाएगा। जो जो इच्छाएं थी उसकी, वहाँ पे उन इच्छाओं को पूरा कर पाएगा। उसके बाद उसको फिर से मौका मिलेगा, या तो बहुत अमीर घर में जन्म मिलेगा, या तो किसी अच्छे ब्राह्मण के घर में जन्म मिलेगा, या तो किसी उच्च कुल योगी, कोई शुद्ध भक्त के घर में उसको जन्म प्राप्त होगा, जिससे कि बचपन से ही वे दोबारा भजन मार्ग में जुड़ सके। और ऐसा जीवन प्राप्त करके वे बहुत ही जल्दी भजन में आकर्ष आकर्षित हो जाता है, योग के मार्ग में आकर्षित हो जाता है। और वेद में दिए गए सारे जो नियम हैं उन सभी को पालन करने का ज़रूरत नहीं होता है ऐसे व्यक्ति को, वे उन नियमों से ऊपर रहता है। तो संसार के प्रति जैसे कई सारे दायित्व होते हैं, माता पिता के प्रति, समाज के प्रति, देवताओं के प्रति, ऋषियों के प्रति और जानवरों के प्रति ऋण होता है सभी का। देव ऋण, भूत ऋण और पितृ ऋण, अलग अलग ऋण होते हैं। लेकिन जो योगी है उसके लिए ये सारे, वो इन वेदों के वाक्यों से ऊपर है, वे डायरेक्ट भगवान की भक्ति को स्वीकार कर सकते हैं। और ध्यान रखिए, ये मैं मैं नहीं बोल रहा हूँ, आप मत सोचिए मैं बोल रहा हूँ, ये भगवत गीता में आप स्वयं पढ़िए। ये श्लोक संख्या छठे अध्याय के श्लोक संख्या 42 या 43 में आपको मिल जाएगा ये सब। इसलिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये स्वयं भगवान बोल रहे हैं। सभी को गीता पढ़ना चाहिए, सभी को क्लियर होना चाहिए चीज़ें। तो ऐसा जन्म प्राप्त करके करके एक योगी जो असफल रहा पहले, वे बहुत ही जल्दी आकर्षित हो जाता है योग के इन नियमों से, और वे संसार के इन नियमों से ऊपर रहता है। और हालांकि वेद में ही लिखा हुआ है कि इन सभी के प्रति हमारी ऋण है, हमको सेवा करनी है, लेकिन ऐसे योगी को छूट है और वो पूरा प्रयास करता है। ऐसा दिव्य जन्म प्राप्त करके वो फिर से पूरा प्रयास करता है भगवान की भक्ति को पूरा करने के लिए, अपने योग अभ्यास को पूरा करने के लिए। और फिर आखिरी श्लोक जो मैं जो कोट कर रहा हूँ, जो 645 है, उसमें भगवान बोल रहे हैं कि प्रयत्नाद यतमानस्तु योगी संशुद्ध किल विषयी अनेक जन्म संसिद्धास ततो याति पराम गतिम। इस प्रकार का दिव्य जन्म प्राप्त करके जब वो बहुत दृढ़ता से भगवान के भजन मार्ग पे लगता है, दृढ़ता मतलब बहुत दृढ़ता से, अनेक जन्म संसिद्धास, अनेक जन्मों के प्रयास के बाद, यानी अनेक जन्मों तक बहुत दृढ़ता से पालन करने का प्रयास करता है, जो थोड़ी बहुत बची कुची भक्ति है वो कैसे पूरा हो जाए, जो मेरे थोड़े बहुत अनर्थ हैं वो उनसे कैसे मुक्त हो जाए, तो वो वो खास प्रयास करने में भी उसको कई जन्म लग सकते हैं। भगवान यहाँ शब्द यूज कर रहे हैं अनेक जन्म संसिद्धास, अनेक जन्मों के प्रयास के बाद, प्रयत्नाद यत मानस्तु, यानी बड़े कठिन प्रयास करके, वह इन सब कलमोशों से मुक्त हो पाता है। ततो याति पराम गतिम, और तब वो पराम गति को प्राप्त करता है, भगवत धाम को लौट जाता है। तो अनर्थों से मुक्त होना कई बार कई जन्मों का खेल होता है, लेकिन यदि हम बहुत ही गंभीरता से प्रण लेके कि इसी जीवन में मुझे भगवान की भक्ति करनी है, इस एक जीवन को भगवान की सेवा में सौंपना है। अनेक जन्मों में हमने अनेक इच्छाएं पूरी करी हैं, अनेक प्रयास किए हैं, अनेक सेवाएं की हैं, अनेक कुछ किए हैं, लेकिन एक जन्म शुरू से आखिरी तक पूरा भगवान की सेवा में न्योछावर कर दें, तो इस प्रकार से जिसका दृढ़ प्रयास रहता है तो वह उम्मीद कर पाएंगे कि शायद एक दो तीन जन्म में इस सिद्धि को प्राप्त करे। तो पॉइंट है कि हमें ये बात समझना पड़ेगा कि कठिन है, कई बार कई सालों के अभ्यास के बाद भी हमारे अनर्थ छूटते नहीं हैं। तो हताश नहीं होना है, भगवान के इन शब्दों को समझना है और बार बार प्रयास करना है। भगवान हमें परीक्षा ले रहे हैं कि हमारा कितना प्रेम है भगवान से, भगवान की खुशी के लिए हम कितना मेहनत कर सकते हैं, कितना कष्ट कर सकते हैं, कितना त्याग कर सकते हैं। तो इस प्रकार से सकारात्मक दृष्टिकोण से देखते हुए प्रयास करते रहना चाहिए। अगला, यदि हम अनर्थों से ऊपर उठना चाहते हैं तो अगला जरूरी पॉइंट है कि नित्य नियमित रूप से एक शुद्ध भक्त से भगवान के कथाएं और उपदेश सुनते रहना चाहिए। ऐसे गुरु के मार्गदर्शन लेना चाहिए, उनसे दीक्षा लेना चाहिए, उनसे शिक्षा, शिक्षा लेना चाहिए और उनके छत्र छाया में उनके आदेश अनुसार भजन क्रिया करना चाहिए। यदि हम अपने स्वतंत्र प्रयास से भजन करते हैं तो हमारी, हमारे प्रयास पे ही निर्भर है। यदि हम कहीं असफल हो जाएं तो हमारा कोई उपाय नहीं है। लेकिन यदि किन्हीं शुद्ध भक्त के आश्रय लेके करते हैं, यदि कहीं ना कहीं हमारी कुछ कमी भी आ जाए, लेकिन अगर वे हमारे सेवा से प्रसन्न हैं, यदि वे सिफारिश करें, भगवान को कृपा याचना करें कि इस बेचारे पर थोड़ी सी कृपा कीजिए, तो भगवान निश्चित कृपा करेंगे। भगवान अपने शुद्ध भक्तों के बाध्य हैं, मानी उनके हृदय में बंधे हुए हैं। शुद्ध भक्त जो भी चाहते हैं भगवान उन इच्छाओं को पूरी करते हैं। तो ये सबसे आसान है। ये हमारे वैष्णव पंथ में ये है, आश्रय लय भजे तारे कृष्ण नहीं त्यजे, आर सब गैलो मरे अकारण। यदि हम भगवान किसी शुद्ध भक्त के आश्रय लेके भजन करते हैं तो कृष्ण कभी भी उसको त्याग नहीं करते हैं, ऐसे भ-, ऐसे साधक को त्याग नहीं करते हैं। और यदि हम शुद्ध भक्त का आश्रय नहीं लेते हैं, अपने प्रयास करते हैं, तो कहीं ना कहीं हमसे गलती होगी, हम तो अभी भी बद्ध आत्मा हैं, तो हम सिद्धि प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो इसीलिए सबसे सरल और सबसे हितकारी है किसी शुद्ध भक्त के शरण में भगवान की सेवा करना, भजन करना और उनसे नित्य नियमित नियमित रूप से हरि कथा सुनना। ये बहुत बहुत ज़रूरी है और ये भक्ति की शुरुआत है। आदौ गुरु पादाश्रय, एक मुक्त आत्मा, एक शुद्ध भक्त गुरु के आश्रय स्वीकार करना ही भक्ति की प्रारंभ है। तो ये इस प्रकार भजन करके तब हम अनर्थों से मुक्त होने का उपाय, तब हम एक उम्मीद रख सकते हैं। <clears throat> अगला पॉइंट है भगवान के दिव्य नामों का, इस हरे कृष्ण महामंत्र का <clears throat> बहुत गंभीरतापूर्वक जप करना, और वो भी दस नाम अपराधों से बच के। केवल जप करना काफ़ी नहीं है, शुरुआत में जप करना है बहुत अच्छा है, लेकिन जितना हम और गंभीर होना चाहते हैं, जितना हम और आगे बढ़ना चाहते हैं, तो हमको अपराधों से मुक्त होके, अपना अपराधों से रहित होके जप करना है। इन दस अपराधों का बहुत ध्यान देना है कि कहीं ना कहीं अपराध ना हो जाए हमसे। तो ये कलयुग का धर्म है। कली का ये हरेर नाम हरेर नाम हरेर नामेव केवलम कलौ नास्तेव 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 गतिरन्यथा। harinaam ki mahima शायद आप सब सुन सुने हो, जानते ही हैं। जो भी यहाँ तक इस सेमिनार को देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं सुना होगा आपने। नहीं, अगर आप जानना चाहते हैं harinaam ki mahima तो मैं एक लिंक डालूंगा वीडियो के नीचे, आप बाद में भी देख सकते हैं। तो इस कलयुग में harinaam के अलावा और कोई उपाय नहीं है भगवत प्राप्ति का या यहाँ से मुक्त होने का। तो इस कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो harinaam जप करते समय इन दस अपराधों का ध्यान देना चाहिए। मैं अभी तो चर्चा नहीं करूँगा, लेकिन इस पे भी एक लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो भी देखना चाहें बाद में देख सकते हैं। पद्म पुराण में दिए गए हैं कि भगवान के नाम जप करने के दौरान दस अपराध हैं। जल्दी से एक बार बता देता हूँ, फिर बाद में अधिक जानकारी के लिए वो देख सकते हैं उस सेशन को। पहला नाम अपराध है जो साधु हैं या जो भक्त हैं जिन्होंने भगवान के लिए अपने जीवन को समर्पित किया है, भगवान के सेवा के लिए, भगवान के प्रचार के लिए, ऐसे व्यक्तियों का निंदा करना, ऐसे भक्तों का निंदा करना ये अपराध है। हम भगवान का भजन कर रहे हैं लेकिन भगवान के प्रिय भक्तों का गलती खोज रहे हैं, उनको दुखी कर रहे हैं, तो भगवान कभी प्रसन्न नहीं होते हैं। दूसरा अपराध है शिव, ब्रह्मा आदि देवताओं के नामों को भगवान विष्णु के नाम के समान अथवा उनसे स्वतंत्र समझना। यानी भगवान विष्णु ही या भगवान कृष्ण सर्वोच्च हैं, एकमात्र भगवान हैं, और बाकी सभी जो हैं, यहाँ तक कि भगवान शिव भी और ब्रह्मा देव और इंद्र, चंद्र, वरुण आदि जितने देवता हैं, वे सब भगवान कृष्ण या विष्णु के अधीन हैं। भगवान कृष्ण के भक्त हैं, उनके अनुसार ही वे कार्य करते हैं। तो यदि हम सोचते नहीं शिव जी का नाम भी जप सकते हैं, वो भी भगवान है, ब्रह्मा जी का भी नाम जप, इंद्र का भी नाम जप लो, सूर्य का नाम जप लो, सब एक ही तो हैं, देवी का नाम जप लो, क्या हो गया, सब भगवान ही है, तो ये भी अपराध है। तीसरा अपराध है गुरु की अवज्ञा करना। जिन शुद्ध भक्त को हमने गुरु रूप में स्वीकार किया है, वे हमें आदेश, वे हमें भक्ति मार्ग में चलने का रास्ता देते हैं, सिखाते हैं। तो यदि उनके आदेशों का अवज्ञा करते हैं तो वो भी एक अपराध है। हमारे सारे पाप वो लेने को तैयार हैं, ऐसा एक शुद्ध भक्त। और यदि हम फिर भी उनके आदेशों के अनुसार नहीं चलते हैं तो ये एक अपराध है। भगवान इससे नाराज़ होते हैं कि शुद्ध भक्त इन इन व्यक्ति को कुछ गाइडेंस दे रहे हैं, लेकिन ये व्यक्ति इस गाइडेंस को स्वीकार नहीं कर रहा। तो ये तीसरा नाम अपराध है। चौथा है वैदिक शास्त्रों के निंदा करना। तो वैदिक शास्त्रों में अनेक लोगों के लिए अनेक अलग अलग उपाय बताए गए हैं। कुछ लोग तमोगुण में फंसे हुए हैं, कुछ लोग रजोगुण में फंसे हैं, कुछ लोग सत्वगुण में फंसे हैं। लेकिन श्रील व्यासदेव जी ने सभी लोगों को उद्धार करने के लिए वैदिक शास्त्रों की रचना की है। तो अलग अलग तरीके से सभी का उद्धार करने का प्रयास करते हैं। तो इसीलिए कई कई जगह हमें <clears throat> पशु बलि का स्तुति मिलती है। वो इसीलिए है कि व्यक्ति जो तीस दिन खाने वाला था मांस, उसको कम से कम उनतीस दिन मना करना है कि नहीं, तुम केवल महीने में एक दिन पशु को काली माता के सामने बलि चढ़ाकर तभी खा सकते हो। तो पाप की प्रवृत्ति को रोकने के लिए इस प्रकार के रास्ता दिया है व्यासदेव जी ने। लेकिन यदि कोई बोलता अरे देखो ये तो व्यासदेव जी ने क्या सब उल्टा पुल्टा कर रखा है, ये तो एकदम गलत चीज़ दे रखा है कि पशु बलि करो, ये तो तो इस प्रकार ये अपराध है। वैदिक शास्त्रों के प्रति इस प्रकार की निंदा करना यह अपराध है। पांचवा है कि भगवान के नामों की महिमा को काल्पनिक समझना। भगवान के नामों की महिमा बहुत है। नाम नामकारी बहुदानी जो सर्वशक्ति। भगवान के नाम में भगवान के समान शक्ति है। भगवान की सारी शक्तियां भगवान के नाम में है। यदि हम भगवान का नाम जप करते हैं तो साक्षात भगवान हमारे जीव पे विराजमान है। और ऐसे भी बताया जाता है हरि नाम करने से हमारे सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। हरि नाम करने से अनंत अनंत पुण्य प्राप्त होता है, हजारों हजारों अश्वमेध यज्ञ करने के पुण्य प्राप्त हो जाता है, स्वर्ग लोक जाने का इच्छा पूर्ण हो सकता है, सब कुछ इच्छा पूर्ण हो सकता है। हरिनाम चिंतामणि है, आप जो भी इच्छा करोगे हरिनाम पूरा कर सकता है। और यदि कोई बोले अरे इतना बस हरिनाम करने से हो जाएगा, बस मेरे को विश्वास नहीं है, तो ये अपराध है। जैसे मान लो अगर कोई बोले अरे ये व्यक्ति ये थोड़ी कर पाएगा ये काम, अरे यहाँ साधारण व्यक्ति की बात नहीं हो रही, यहाँ स्वयं भगवान की बात हो रही है। भगवान के लिए क्या असंभव है। और यदि हम भगवान के शक्ति को आ, पूरा यकीन ना करें तो एक प्रकार का इंसल्ट है कि नहीं भगवान शक्तिशाली है लेकिन ये काम तो उनसे नहीं होगा, तो ये एक प्रकार का इंसल्ट है ना।
तो ये इस प्रकार के अपराध नहीं करना चाहिए। छठा है भगवान के नामों में अर्थवाद का आरोप करना। कई प्रखांड विद्वान ज्ञानी लोग, तथाकथित ज्ञानी, अपने आप को बहुत ज्ञानी मानते हैं और वे संस्कृत के अलग अलग पांडित्य से भगवान के नामों को मोड़ तोड़ काट जोड़ के कुछ नया मतलब निकाल देते हैं। जैसे कृष्ण का मतलब काला, जो कभी नहीं समझने, समझा जा सकता है, कृष्ण का मतलब जो नहीं है, या अनेक बहुत कुछ बोल सकते हैं। तो ये सब क्या है? अपराध हैं। यदि हम भगवान का नाम जप कर रहे हैं लेकिन इस प्रकार के उल्टे सीधे अर्थवाद करते हैं भगवान के नामों पर, तो ये अपराध है। हरि नाम का पूरा फल नहीं मिलेगा। तो भगवान के नाम का जप करने के समय उसका असली भाव ये है, हे भगवान कृष्ण, हे राधा रानी, मैं आपका नित्य दास हूँ, आपको भूल के मैं इस भौतिक जगत में गिर गया हूँ और मैं यहाँ पर कष्ट पा रहा हूँ। अब मैं मनुष्य जीवन प्राप्त करके समझ पाया हूँ कि मैं आपका नित्य दास हूँ और इस जीवन को मैं आपकी सेवा में समर्पित करना चाहता हूँ। कृपया करके मुझे अपनी सेवा में नियोजित करें, कृपया करके मुझे आपकी सेवा का अवसर दें जिससे मैं माया की सेवा से मुक्त हो सकूं और वापस आपके धाम, वैकुंठ धाम, गोलोक वृंदावन धाम में आपकी सेवा प्रारंभ करूं। तो ये असली मतलब है भगवान के नामों का। तो इस भाव से जप करने से हमें इन अपराधों से मुक्त हो सकते हैं। आठवां है, सातवां है नाम के बल पर पाप करना। हम लोग सुन लेते हैं कि हाँ, भगवान के नाम जप करने से सभी पापों के फल से मुक्ति प्राप्त हो जाती है, तो ये तो बढ़िया है। अभी कुछ पाप करने की इच्छा हो रही है, चलो कुछ पाप कर लेता हूँ और फिर कल सुबह मैं जप करूँगा ना, बस हरे कृष्णा हरे कृष्णा, बस मुक्त हो गया ना पाप से, इतना अच्छा ही है। तो ये अपराध है। अगर कोई बच्चा बोले चलो मैं शरारती कर, मैं शैतानी करता हूँ, मम्मी डांटेंगी, मैं सॉरी मांग लूँगा ना, क्या हो गया, तो सॉरी मांग लूँगा, सॉरी मम्मी प्लीज़ माफ़ कर दो, और मम्मी माफ़ कर देती हैं, अरे ये तो बढ़िया है, आज मैं फिर से शरारत करूँगा, कल जब मम्मी डांटेगी तो मैं सॉरी बोल दूंगा। फिर अगले दिन जब सॉरी बोलेंगे ना, मम्मी बोलेगी बेटा ये सॉरी नहीं चलेगा, तू जानबूझ के कर रहा है कि मैं तुमको माफ़ करूँगी, मैं नहीं करती माफ़, और कुछ सजा देगी। तो इसी प्रकार से भगवान भी हैं। आठवां है भगवान के नामों के जप को वेदों में वर्णित कुछ शुभ, शुभ सकाम कर्म के समान समझना। जैसे वेदों में अनेक शुभ सकाम कर्म हैं कि आप दान देंगे तो आप अगले जन्म में बहुत अमीर घर में जन्म लेंगे, आप यदि स्कूल खुलवाते हैं तो आप अगले जन्म में प्रखांड विद्वान बन सकते हैं, आप यदि खाना खाना खिलाते हैं दूसरों को तो आप अगले जन्म में बहुत अच्छे धनी परिवार में, या आपको स्वर्गलोक प्राप्त होगा। अनेक पुण्य कार्य हैं, स्वर्गलोक प्राप्त प्राप्ति के लिए अनेक लोग पुण्य कार्य करते हैं। तो यदि कोई सोचे कि चलो हरे कृष्ण महामंत्र भी उन्हीं के जैसे ही होगा कुछ।
कि कुछ अच्छा काम करने से कुछ अच्छा फल मिल जाए, तो इसलिए भगवान का नाम जपने से स्वर्गलोक की प्राप्ति करना चाहते हैं हम, या बीमारियों से मुक्त होना चाहते हैं, या हमारे जीवन में कुछ कष्ट है उससे मुक्त होना चाहते हैं। तो ये भी शुद्ध नाम नहीं है, ये शुद्ध भाव नहीं है। तो हमें ये समझना है कि भगवान के नाम जप करने से भगवान से प्रेम उत्पन्न होगा, भगवान प्रसन्न होंगे, इसलिए भगवान के नाम जप करना है हमको। और कुछ भौतिक लाभ की इच्छा से या इस प्रकार नहीं जप करना है। नवा अपराध है अश्रद्धालु व्यक्ति को कृष्ण नाम की महिमा का उपदेश करना। भगवान के नामों की महिमाएं तो बहुत हैं, भगवान के नाम जप करने से पापों से मुक्ति मिल जा-, मिल जाती है। अजामिल का उदाहरण देखिए, उन्होंने क्या पाप नहीं किया, लेकिन अंत में उन्होंने भगवान के नामों का जप किया और अपने बच्चे का नाम पुकारा, लेकिन भगवान को याद करते हुए, भगवान को याद किया तो वो सभी पापों से मुक्त हो गए। यमदूत आए पकड़ने, विष्णुदूत ने भगा दिया, निकलो यहाँ से, तुम इसको लेके नहीं जा सकते। यमदूत परेशान हो गए, बोले ये कौन है? फिर जाके यमराज जी से पूछने लगे कि ऐसे ऐसे घटना हुआ, तो क्या आप ही भगवान है या आपके अलावा भी कोई है? तब यमराज जी बताए कि नहीं, मैं विष्णु का दास हूँ और जो भगवान का नाम लेता है उससे उसके कभी करीब मत जाना, कोसों दूर रहना उनसे, उनको देख के प्रणाम करना है दूर से, वे हमारे दायरे में नहीं आते हैं। तो भगवान के नाम की महिमा अनंत है। लेकिन जो व्यक्ति भगवान के भगवान में श्रद्धा नहीं रखता, उनको ये नामों की महिमा नहीं बतानी है, क्योंकि उनको लगेगा कि मजाक है, अरे ये ऐसे कैसे हो गया, हट, भगवान के नाम जपने से थोड़ी होता है, हट, भगवान तो होता ही नहीं है। तो यानी ऐसे व्यक्ति को, ऐसे नास्तिक व्यक्ति को यदि हम उपदेश करते हैं, हरि नाम के महिमा का गुणगान करते हैं, उसको हम क्रोध दिला रहे हैं, वो उल्टा भगवान को गाली दे रहा है, और वो गाली देने का जो कारण है हम बन रहे हैं। तो जो अपराध वो कर रहा है उसका फल हमें मिलेगा। वो तो भला शांत आदमी, वो अपना दुनियादारी कर रहा था, हम जाके उसको छेड़ दिए और उसके मुंह से गाली निकलवा दिए भगवान के प्रति। तो प्रचार करना है, लेकिन जो अश्रद्धालु है, जो भगवान के या साधु या शास्त्रों में या भगवान में विश्वास नहीं रखता, उसको महिमा नहीं बतानी हरिनाम की। उसको हरिनाम सुना सकते हैं, उसको हरिनाम करवा सकते हैं, लेकिन महिमा मत बताइए, क्योंकि अभी समझेगा नहीं। आप उसको प्रसाद खिलाइए, उनको मंदिर में बुलाइए, इस प्रकार से आप प्रचार कीजिए, लेकिन उनको हरिनाम की महिमा डिटेल में ना बताएं। ये नवा अपराध था। दसवां अपराध है कि हरिनाम की <clears throat> अगाध महिमा श्रवण करने के बाद भी भौतिक विषय आसक्ति बनाए रखना और हरिनाम पे पूर्ण विश्वास ना होना। दो पॉइंट्स हैं। पहला है हरिनाम पे पूर्ण विश्वास ना होना। कई बार ऐसा होता है कि भक्ति जीवन हमने स्वीकार किया, भगवान के नाम जप कर रहे हैं, लेकिन साथ में कुछ कर्मकांड का भी कुछ अंग ले रहे हैं, या कुछ और मंत्र भी जप कर रहे हैं, या कुछ कुछ अलग से पूजा करवा दिया, कुछ अंगूठी पहन लिया या कुछ शगुन कर लिया कि हमारा, है ना, हमारा जीवन थोड़ा और अच्छा हो जाए। इसका मतलब है कि हरिनाम काफ़ी नहीं है। हमें विश्वास नहीं है कि हरिनाम करने से काफ़ी है। हमें लगता है कि नहीं, हरिनाम तो है लेकिन वो इतना शक्तिशाली नहीं है, तो मुझे कुछ और भी करना पड़ेगा, कुछ यज्ञ भी करना पड़ेगा, कुछ देवी देवता का शरण भी लेना पड़ेगा, या है ना कुछ कर्मकांड करके तब मैं, तो ये गलत है। इसको बोलते हैं हरिनाम पे पूर्ण विश्वास ना होना। और दूसरा पॉइंट है कि सब कुछ जानने के बाद भी, कई साल भक्ति अनुशीलन करने के बाद, सुनने के बाद, समझने के बाद, तब भी भौतिक आसक्ति बनाए रखना, अहम ममेति, ममत्व बनाए रखना इस संसार के प्रति, तो ये भी एक अपराध है। यानी सब कुछ हम जानते हैं लेकिन फिर भी रहना इधर ही है, भगवान के धाम जाने में रुचि नहीं है हमारी, इसी भौतिक जगत में रहना चाह रहे हैं खुशी से, जो कि भगवान ने मना किया कि ये हो नहीं सकता। ये दुखालयम अशाश्वतम, ये भौतिक जगत दुखों का घर है और हमेशा के लिए कोई नहीं रह सकता यहाँ पे। फिर ये सब जान के फिर भी दोबारा यहीं पे रहने का प्रयास करना या योजनाएं बनाना या भगवान के भक्ति को उतना महत्व ना देना जितना हम अपने दुनियादारी को महत्व दे रहे हैं, इसका मतलब भौतिक आसक्ति अभी भी हमारी है। तो ये भी एक अपराध है जिस कारण से हरिनाम की पूर्ण <clears throat> सिद्धि प्राप्त नहीं कर पाते हैं, पूर्ण लाभ प्राप्त नहीं कर पाते हैं और अभी भी हमारे अनर्थ छूट नहीं पाते हैं, हमारे अनर्थ अभी भी हमारे साथ हैं। <clears throat> इन सब के अलावा एक और अपराध है जिसको बोलते हैं ध्यानपूर्वक जप ना करना या असावधानी पूर्वक जप करना। कई बार जप करते समय हम न्यूज़पेपर देखते हैं, मोबाइल देखते हैं, बातें करते हैं या सो जाते हैं या बात करते हैं या गाड़ी चलाते हैं या बहुत कुछ करते हैं, तो ये भी एक अपराध है। और इसी के कारण हमारी रुचि जागती नहीं हरिनाम में, हमारे अनर्थ कटते नहीं हैं और बाकी सारे दस अपराध फिर पनपते हैं हमारे चरित्र में, ये सारे अपराध दोबारा दोबारा आ जाते हैं। तो इसका एक ही मात्र उपाय है कि भगवान के नामों में आनंद लेना, भगवान के नामों की महिमा या भगवान के नामों के रसास्वादन करना, तो वही हमारा साधन है। तृणादपि सुनीचना तरोरपि सहिष्णुना अमानिन मानदेन कीर्तनिया सदाहरि। पूरा हरिनाम का शरण लेना, विनम्रता से और सहनशीलता से सभी को सम्मान करते हुए और नित्य निरंतर जितना हो सके भगवान के नाम जप करना, तब भगवान हमसे प्रसन्न होकर दर्शन देंगे, खुलासा करेंगे अपने आप को। नाहम प्रकाश सर्वस्व योगमाया समावृता। भगवान बोल रहे मैं सभी को दर्शन देता नहीं हूँ, मैं अपने योग माया से अपने आप को ढक के रखता हूँ, लेकिन जो पूर्ण शरणागति लेते हैं।
हरे कृष्णा, सॉरी नेटवर्क में कुछ एरर आया था। तो इन छह <clears throat> इन हाँ उपदेशामृत के इन श्लोकों को पालन करने से भक्ति के जो प्रतिकूल है उसको त्याग करना है, भक्ति के जो अनुकूल है उसको स्वीकार करना है। यदि हम गंभीरता से ये सब करते हैं तभी उम्मीद रख सकते हैं कि हाँ हम अनर्थों से मुक्त हो हो सकेंगे, है ना। नहीं तो यदि हम भक्ति प्रक्रिया को ही ठीक से पालन नहीं करते हैं, गंभीरता से पालन नहीं करते हैं, तो कैसे उम्मीद करें कि ये सब अनर्थों से मुक्त हो जाऊं मैं। तो ये सब बातें हैं, बहुत ही ध्यान से, बहुत ध्यानपूर्वक, बहुत गंभीरता से हमें भजन करना है साधु शास्त्र गुरु के निर्देश अनुसार, मार्गदर्शन अनुसार, तभी उम्मीद रख सकते हैं इन अनर्थों से मुक्त होने के लिए। तो अब यदि किन्हीं का कोई प्रश्न है तो आप पूछ सकते हैं, प्रश्न का उत्तर भी देने का प्रयास करेंगे। अभी कुछ कुछ प्रश्न आना प्रारंभ हो चुके हैं, तो मैं प्रश्नों को पढ़ता हूँ। एक मिनट, हाँ, ये प्रश्नों को यहाँ दिखा देता हूँ आपके स्क्रीन पर। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हाँ, अभी प्रश्न आ गए स्क्रीन पर, ठीक है। तो माया छेत्री माता जी का एक प्रश्न है। पहले तो सभी को धन्यवाद जो जो कमेंट किए हैं, अटेंड किए हैं। Krishna Prapanna Prabhu Hare Krishna, M B V ji Hare Krishna, Sunita Chhetri ji Hare Krishna, दंडवत प्रणाम। आदित्य सिंह हरे कृष्णा, अक्षित सिंगला हरे कृष्णा, कविता कुमिया जी Hare Krishna, hero zero Hare Krishna, Hare Krishna thinking Hare Krishna, Sonu Singh ji Hare Krishna, Mantrini Devidasi Mata ji Hare Krishna, Shailendra Pratap Lodhi ji Hare Krishna, Ranjit Rana ji Hare Krishna, Hare Krishna family from Bassi Hare Krishna, Shri Radha Krishna mind body therapy centre ये तुलसी राम प्रभु जी हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। प्रसन्न कतियर जी हरे कृष्णा, संजय भारद्वाज जी हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। रवि गुर्जर भरतपुर हरे कृष्णा। माया छेत्री का प्रश्न है, मैं अभी आऊँगा आपके प्रश्न पर। श्रील प्रभुपाद हरे कृष्णा, सचिन प्रभु जी हरे कृष्णा दंडवत। आदित्य सिंह जी धन्यवाद, आपने कुछ लक्ष्मी भेजा है, भगवान की सेवा में इस्तेमाल करेंगे, thank you so much. Himanshu Pokhare ji Hare Krishna और जितेंद्र प्रसाद प्रभु जी हरे कृष्णा। तो अभी प्रश्न आप पूछ, जिन जिनके प्रश्न है पूछिएगा। अभी एक प्रश्न है तो मैं उसका उत्तर दे रहा हूँ। मुझ माया छेत्री जी का प्रश्न है, मुझे आज मुझे आज ही मम्मी ने गुस्सा किया मेरे ऊपर just because I was chanting the Mahamantra. She said it's useless and it hurt me so much. Please help Prabhu ji, how do I deal.
ठीक है, तो उत्तम अधिकारी के दृष्टिकोण से इसका जवाब देंगे पहले। जैसे प्रहलाद महाराज, फॉर एग्जाम्पल प्रहलाद महाराज, जो कुछ भी हो रहा है वे देख पा रहे हैं कि ये भगवान की इच्छा से हो रहा है, है ना। उन्होंने गुस्सा नहीं किया, मेरे पिता मेरे को क्यों मार रहे हैं, क्यों मना कर रहे हैं, नहीं, भगवान की इच्छा है तो कर रहे हैं, भगवान की शक्ति के बिना कोई कोई करता नहीं है। और इस भाव में कभी-कभी भक्त भगवान के प्रति रोष भी प्रकट कर सकता है, ए भगवान कि आप क्यों टांग खींच रहे हैं, किसी और के माध्यम से आप मेरे टांग खींच रहे हैं, ये तो अच्छा नहीं है, आप क्यों मेरे साथ मजाक कर रहे हैं। तो माध्यम कोई और हो सकता है, लेकिन अल्टीमेटली भगवान ही कर रहे हैं। तो भगवान देखना चाह रहे हैं कि हम कितना सिंसियर हैं, हम कितने आ, भगवान को प्रसन्न करने के लिए, भगवान की सेवा करने के लिए कितना गंभीर हैं। ये सब पॉइंट्स इस प्रकार विचार कर सकते हैं, हम समझ सकते हैं इसको। तो ये तो था उत्तम अधिकारी के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन क्योंकि हम सभी अभी उत्तम अधिकारी नहीं हैं, तो एक आम पॉइंट ऑफ व्यू से हमें ये देखना है कि घर में जो भी काम है आपके, आप वो काम भी ठीक से करिए। हो सकता है वे कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि घर में आप आ, काम चो मतलब काम चोरी तो नहीं, लेकिन घर के काम भी कीजिए, या कभी उनसे भी थोड़ा बात कर लीजिए, उनको भी खुश रखिए। इस प्रकार से बैलेंस करने का प्रयास कीजिए ताकि डिस्टर्बेंस ना करें। और आप उन्हें प्रसाद खिलाइए मंदिर से, या आप खुद बनाइए बहुत अच्छे अच्छे स्वीट्स, या बहुत जो उनको पसंद है, कोई बहुत ही टेस्टी महाप्रसाद बनाइए, बड़े प्रेम से भगवान को भोग लगाइए रोते हुए, हे भगवान प्लीज़ आप मेरी माँ को भी भक्त बनाइए, वे भी जीवात्मा है, लेकिन आपको भूल के वे सोच रहे हैं कि आप नहीं हैं या ये गलत है, कृपया आप उनको कृपा कीजिए, उनको भी अपना भक्त बनाइए। तो इस प्रकार से आप करेंगे तो भगवान ही करेंगे, मतलब हम तो प्रयास कर सकते हैं, भगवान ही आ, आपको या आपके इस स्थिति में हेल्प करेंगे। तो I hope आपको आंसर मिल गया। भग, और भगवान से प्रार्थना कीजिए। ये भी सोच सकते हैं कि सहनशील होने का एक मौका मिल रहा है मुझे। अगर हम आराम से ही रह रहे हैं तो सहनशीलता का प्रैक्टिस भगवान देखना चाह रहे हैं ना, भाई मेरे लिए कितना सहन करने को तुम तैयार हो, तो भगवान ये सब देख रहे हैं। तो हताश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक और चीज़ है, एक और उत्तर है इसका कि पिछले कर्मों के अनुसार हमें ये समझना चाहिए कि पिछले जन्मों में हमने कई कर्म किए हैं और उसके अनुसार मुझे इससे कई गुना ज़्यादा सज़ा मिलना था, लेकिन क्योंकि मैं भगवान के शरण ले रहा हूँ, ले रही हूँ, इस कारण से केवल एक छोटा सा अंश मिल रहा है। भगवान बहुत दयालु हैं, बहुत कम करके दे रहे हैं ये सज़ा मेरे को। तो सहनशील होके इसको सहन करना चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए, विचलित नहीं होना चाहिए इससे।
ठीक है। मंत्रिनी माता जी हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम। Prabhu ji why I can not renew my membership? माता जी आप फिर ट्राई करिए, मुझे मालूम नहीं है क्यों रिन्यू नहीं हो रहा। हो सकता है बैंक के कुछ जो ऑटो रिन्यूअल सिस्टम है वो काम नहीं कर रहा है, इस कारण से मेंबरशिप द्वारा लग नहीं रहा। कोई दिक्कत नहीं है, आप बाद में आराम से ट्राई कीजिए, जल्दी नहीं है। विशाल चौधरी जी हरे कृष्णा, हरे कृष्णा करनाल से। ठीक है, तो अगर किन्हीं और का कोई प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। वैसे तो आज का सेशन यहीं समाप्त हो जाता है, एक घंटा हो चुका है और सभी अनर्थों का चर्चा किया हमने और उनका निवारण भी चर्चा किया। तो हम सभी को मिलके अच्छे से भक्ति करना है, भगवान के नामों का शरण लेना है, शुद्ध भक्तों का शरण लेना है, भक्तों के संग में हरि कथा चर्चा और एक दूसरे को उत्साह दिलाना। इस प्रकार से हम भक्ति में आगे बढ़ सकते हैं और इन सभी अनर्थों से मुक्त हो सकते हैं और भगवान का प्रेम, कृष्ण प्रेम प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए। अगले हफ्ते फिर दोबारा कुछ और सेशन लेकर के भक्ति का चर्चा करने सभी से मिलेंगे। हरे कृष्णा।